विनय न मानत जलधि जड़, गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब, भय बिनु होई न प्रीत। योगी आदित्यनाथ जी ने यूपी में कानून का राज स्थापित किया है, इसीलिए यूपी के अंदर कहीं कोई दंगा नहीं हुआ। पूरे दो हफ्ते तक यूपी में रामोत्सव पखवाड़ा मनाया गया। सरकारी तौर पर कार्यक्रमों का आयोजन हुआ। बाकायदा हर जिले में एक एक लाख रुपए का आवंटन हुआ। इस धनराशि से लोक कलाकारों को बुलाया गया और हर जिले में श्री रामचरितमानस का पाठ हुआ। लेकिन यूपी के किसी भी जिले से दंगा फसाद होने की कोई खबर नहीं आई। नवरात्र के पहले दिन से लेकर हनुमान जयंती तक यूपी के अंदर पूरा माहौल अब तक सद्भावनापूर्ण बना हुआ है। क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि योगी जी को पता है कि जिहादियों और दंगाइयों को कैसे काबू में करना है। सिर्फ यूपी ही एक ऐसा राज्य है जहां पर हिंदुओं ने सुखपूर्वक रामनवमी मनाई है। तो आप देख सकते हैं, ये दैनिक भास्कर की खबर है। गुजरात, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, यहाँ पर शोभा यात्राओं के दौरान पथराव में, वडोदरा में दो जगह पत्थर चले हैं और महाराष्ट्र में छत्रपति संभाजी नगर में पत्थरबाजी हुई है और इसके अलावा जो पश्चिम बंगाल का हावड़ा है वहाँ पर भी आगजनी हुई है। ये छत्रपति संभाजी नगर के किराड़पुर में जो दंगा हुआ है उसमें पुलिस की नौ गाड़ियां फूकी गई हैं और दो पुलिसकर्मी जो है वो इसमें घायल भी हुए हैं। ऐसी खबर यहाँ पे आ रही है, नवभारत स्टाफ ने खबर। ये तो आपने न्यूज़पेपर्स की कटिंग्स देखी। अब आपको ये बता दूं कि आखिर हुआ क्या। दैनिक भास्कर के मुताबिक गुजरात के वडोदरा जिले में दो जगह पथराव हुआ। शाम पाँच बजकर चालीस मिनट पर वडोदरा के कुंभारवाड़ा इलाके में हिंसा शुरू हुई। यहाँ पर भी रामनवमी की शोभा यात्रा पर जिहादियों ने पत्थरबाजी की। वहीं वडोदरा के फतेहगढ़ में दोपहर दो बजे पत्थरबाजी हुई। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में भी दंगा हुआ। यहाँ किराड़पुर इलाके में पथराव किया गया। कई गाड़ियों में आग लगा दी गई, छह पुलिस वाले घायल हो गए और पश्चिम बंगाल के हावड़ा में भी दंगे फसाद की घटनाएं हुई। यहाँ पर शोभा यात्रा के दौरान गाड़ियों में आग लगा दी गई और हालात यहाँ पर अभी भी तनावपूर्ण बने हुए हैं। पुलिस ने यहाँ पर फ्लैग मार्च किया है और भारी फोर्स यहाँ पर तैनात कर दी गई है।
अभी पिछले साल भी रामनवमी के दौरान पूरे देश में दंगे हुए। राजस्थान के करौली में पिछले साल दंगा हुआ था और तब नव संवत्सर यानी हिंदू नववर्ष की शोभा यात्रा के दौरान एक शोभा यात्रा निकाली जा रही थी। इसी शोभा यात्रा पर, इसी शोभा यात्रा पर मस्जिद से पथराव किया गया था। कई अखबारों की रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया कि दूसरे पक्ष ने, यानी विशेष समुदाय ने, जिहादियों ने दंगा पूरे सुनियोजित तरीके से किया था, क्योंकि अखबार में यह छपा था कि पहले ही एक खास समुदाय के लोगों ने अपनी दुकानें बंद कर ली थी, यानी वो जानते थे कि यहां पे दंगा होने वाला है। इसी तरह से परशुराम जयंती के मौके पर जोधपुर में दंगा हुआ, ये भी पिछले साल की बात है, और जोधपुर में भारी तोड़फोड़ हुई, हिंदुओं के इलाकों पर जम के पत्थरबाजी की गई। अगर आगे और हम बात करें तो पिछले साल ही मध्य प्रदेश में भी दंगे की खबर आई। यहाँ खरगोन में रामनवमी की शोभा यात्रा पर पत्थरबाजी हुई और इसी पत्थरबाजी के बाद से यहाँ पर हिंसा शुरू हुई। इस दंगे की जो सीसीटीवी फुटेज सामने आई थी उसने पूरे देश को डरा कर रख दिया था। ठीक इसी तरह पिछले साल भी दिल्ली के अंदर जहांगीरपुरी में दंगा हुआ था। यहाँ पर भी वही हमने देखा कि हनुमान जयंती के मौके पर शोभा यात्रा निकाली जा रही थी और उस शोभा यात्रा पर पत्थरबाजी की गई। अगर हम इस साल की बात करें तो अभी झारखंड के पलामू में महाशिवरात्रि मनाई जा रही थी। यहाँ पे भोलेनाथ के भक्त तोरण द्वार लगा रहे थे और मस्जिद से यहाँ पत्थरबाजी शुरू हो गई। यानी अगर देखा जाए तो मोडस ऑपरेंडी एकदम साफ नजर आती है। हिंदुओं के पर्व त्योहार पर दंगा किया जा रहा है और ये शायद इसलिए हो रहा है ताकि हिंदू अपने त्योहार अपने घर में मनाएं। डर के मारे हिंदू लोग त्योहारों पर घर से निकलना ही बंद कर दें। अब ये बड़े दुख की बात है कि हिंदुओं के त्योहारों को ही लगातार शिकार क्यों बनाया जा रहा है, यानी हिंदुओं के त्योहारों को ही लगातार शिकार बनाया जा रहा है और फिर भी सारे आरोप भी हिंदुओं पर ही लगाए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं चीज़ें क्या आप देख रहे हैं। ये खबर दैनिक जागरण की है। तो ममता बनर्जी ने ही हिंदुओं को ये नसीहत दी है कि रामनवमी का जुलूस जो है आप शांति से निकालें और मुस्लिम क्षेत्रों से बचें क्योंकि रमज़ान चल रहा है। अब जो ये बात यहाँ पे कर रही हैं ममता बनर्जी मुस्लिम क्षेत्र, तो बेसिकली अलगाववाद की वजह यही होती है क्योंकि मुस्लिम क्षेत्र, मुस्लिम इलाका, यही मुस्लिम इलाका बोल बोल के ही तो जिन्ना ने भी पाकिस्तान लिया। तो इस तरह की भाषा आखिर क्यों इस्तेमाल की जा रही है, ये अपने में बड़ा विषय है। इसके अलावा एक और देखिए समाचार ये छपा हुआ है पंजाब केसरी।
मुस्लिमों के घरों पर हमला हुआ तो छोड़ूँगी नहीं, ये रामनवमी पर ममता बनर्जी की धमकी है हिंदुओं को। तो ये भी आप देख सकते हैं कि क्या मानसिकता है, जो पार्टियां मुसलमानों का वोट लेके चुनाव जीतती हैं वो किस तरह से व्यवहार करती हैं, आप देख सकते हैं। अब मैं आपको ज़रा और भी तमाम तरह के कुछ समाचार सुनाता हूँ कि कौन दंगा करता है। देखिए, ये ताहिर हुसैन है जो कि आम आदमी पार्टी के पार्षद थे, दिल्ली दंगे में इनका नाम आया था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ताहिर हुसैन पर आरोप तय, जमानत अर्जी खारिज। और देखिए, हिंदुओं को सबक सिखाने के लिए ताहिर ने भीड़ को उकसाया। ये खबर है 6 नवंबर की, कड़कड़डूमा कोर्ट में मामला चल रहा था दिल्ली दंगे का, तो कोर्ट ने ये टिप्पणी की। और देखिए ईडी ने क्या कहा, ताहिर हुसैन 2020 के दिल्ली दंगों की फंडिंग की साजिश का हिस्सा। देखिए मतलब दंगा किस तरह किया गया, ये आम आदमी पार्टी के पार्षद थे। हिंदुओं को नुकसान पहुंचाने के लिए बेस की तरह उपयोग हुआ ताहिर हुसैन का घर। अब ये सारी बातें कोर्ट की हैं, हम कुछ नहीं कह रहे। आगे देखिए, अब ये देखिए पलामू, जहां की मैंने जिक्र किया था कि पलामू में महाशिवरात्रि के तोरण द्वार को लेकर मस्जिद से पत्थरबाजी, 20 से अधिक घायल। तो जब ममता बनर्जी बोल रही थी कि कहाँ से पत्थर चलते हैं, क्या होता है, इलाके में ना जाएं, तो कौन पत्थरबाजी करता है, कहाँ से पत्थरबाजी होती है, ये सब चीज़ें अखबार में छपती रहती हैं, पूरा देश जानता है कि पत्थरबाजी कहाँ से होती है। ये देखिए, ये भी खबर दिल्ली के दंगे से जुड़ी हुई है। घर से तलवार लेकर दंगा करने आया था इब्राहिम, हाई कोर्ट से भी नहीं मिली राहत। ये दिल्ली दंगे की खबर 24 फरवरी को खबर छपी। ये देखिए, ये भी खबर 24 मार्च की है। हिंदुओं को मारना चाहती थी भीड़, ताहिर ने उकसाया। और पहली हेडलाइंस क्या है, आईबी कर्मी अंकित की हत्या मामले में ताहिर हुसैन समेत 11 पर आरोप तय करते हुए कोर्ट ने की टिप्पणी, हिंदुओं को मारना चाहती थी भीड़, ताहिर ने उकसाया। ये ताहिर हुसैन आम आदमी पार्टी के पार्षद। अब ये खबर देखिए, हम अपने पर्व त्यौहार नहीं मना पा रहे ठीक से। देखिए, रांची में मंदिर का ताला तोड़कर बजरंग बली की मूर्ति को किया खंडित, आक्रोश। बताइए किसने खंडित किया होगा, क्या बताने की आवश्यकता है। अब ये देखिए खबर, एक अक्टूबर की खबर है। बक्सर में काली मंदिर की पिंडियों को मुस्लिम युवक ने किया क्षतिग्रस्त। ये भी आप समाचार देख लीजिए। अब देखिए, राजगढ़ में मंदिर में मांस फेंकने को लेकर तनाव, ये राजगढ़ की खबर है। उत्तराखंड में मुस्लिम युवाओं ने चामुंडा मंदिर में किया पथराव, दो घायल। बात बिल्कुल साफ है कि केवल हिंदू राष्ट्र में ही हिंदू सुरक्षित रह सकता है, इसलिए देश को हिंदू राष्ट्र घोषित करते हुए विलुप्त हो रहे हिंदुओं की रक्षा करनी चाहिए। और दूसरी बड़ी बात यह है कि पीएफआई को बैन करने के बाद भी आखिरकार दंगे क्यों नहीं रुक रहे हैं। जस्टिस जोसेफ साहब को ये बताना चाहिए, जो काफ़ी हेट स्पीच पर मुखर रहते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, कि आखिर ये जो जिहादी पत्थर चला रहा है उसको प्रेरणा कौन दे रहा है, हेट स्पीच वहाँ कहाँ चल रही है।
इस पर भी ज़रा गौर कीजिए जज साहब, ये आपसे हमारा कहना है। और बाकी जब तक योगी जी की तरह सारे जितने भी बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं वो सख्त नहीं होंगे, तब तक इसी तरह से हिंदुओं के लिए अपने त्योहारों में एक संकट की घड़ी, एक खतरे की घड़ी, एक उनको जान का खतरा लगातार बना रहेगा और वो अपने जो उनका धार्मिक अधिकार है, जो उनको संविधान देता है, उसको वो फॉलो नहीं कर पाएंगे। तो मित्रों, आपको कैसा लगा ये वीडियो आप ज़रूर बताइएगा हमें, इस पर अपनी टिप्पणी ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार, धन्यवाद। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव। धन्यवाद।